Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो दोस्तों, NITTTR Chandigarh की जो हमारी मॉक टेस्ट की सीरीज़ चल रही थी उसमें हम लोग ऑलरेडी आठ मॉक टेस्ट डिस्कस कर चुके हैं। तो आज का हमारा ये मॉक टेस्ट नंबर नाइन। तो आप लोगों ने वो वाली सीरीज़ नहीं देखी तो जाके देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट, हम लोग मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ बिना कोई टाइम वेस्ट किए। और सब्सक्राइब करना तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो चैनल को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। अगर इस एग्ज़ाम से रिलेटेड अगर आप लोग Book Download करना चाहते हो, इंग्लिश और हिंदी मीडियम में दोनों में आपकी बुक अवेलेबल है, तो आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक दे रखा है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, which institution launch a comprehensive comprehensive programme to combat air pollution crisis in India. Bharat में वायु प्रदूषण संकट से निपटने के लिए किस संस्था ने एक व्यापक कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शन आपके सामने और उसका राइट आंसर है वर्ल्ड बैंक ने शुरू किया। Option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, article 370 of the constitution which was seen in the news is associated with which. संविधान अनुच्छेद तीन सौ तीन सौ सत्तर जो कि अभी न्यूज़ में है, समाचारों में है, ये किससे रिलेटेड है? तो ये जो आर्टिकल 370 है ये रिलेटेड है आपका special status to Andhra Pradesh. Option number B is the right, sorry special status to Jammu Kashmir आएगा। Option number A is the right answer, ठीक है। I hope clear होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, Vishnu Deo Vishnu Dev Sai is the chief minister of which Indian state. तो विष्णु देव साई को कौन से स्टेट का चीफ मिनिस्टर बनाया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है छत्तीसगढ़ का। Option number C is the right answer. Which Asian country has recently launch its own forest and wood certification scheme. हाल ही में किस एशिया देश ने अपनी वन और लकड़ी प्रमाणन योजना शुरू की है? इसका ऑप्शन आपके सामने और इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा इंडिया ने शुरू किया। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, विनबैक्स जो कि एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, आर्मीज ऑफ इंडिया की आर्मी और किस कौन सी आर्मी के बीच में एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है विनबैक्स। आपका मतलब है विनबैक्स एक्सरसाइज है, ये किन दो देशों के बीच में होती है? एक तो है इंडिया और दूसरा रहेगा आपका वियतनाम। इंडिया और वियतनाम के बीच में विनबैक्स एक्सरसाइज होती है। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन आपका इंग्लिश से रिलेटेड है, तो क्वेश्चन आपके सामने है, to be born with the silver spoon in one's mouth. ऐसा बंदा जो अपने मुंह में चांदी का चम्मच लेकर पैदा होता है उसको हम लोग आ, क्या कहते हैं? तो ऐसे बंदे को हम लोग कहते हैं कि किस्मत वाला है। तो इसका राइट आंसर होगा to born in a rich home, मतलब कि पूरा अमीर पैदा हुआ है वो वाला बंदा। अगला क्वेश्चन है फ्रॉम हैंड टू माउथ। इसका मतलब बंदा जितना कमाता है उतना खर्च कर देता है, मतलब पूरा पूरा सा कमा रहा है। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा टू सर्वाइव विदाउट सेविंग।
Option number B is your right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने एरर से रिलेटेड है, इसमें आपको एरर फाइंड आउट करनी है। Never before I had been asked to go there by bus. तो आप इसमें अपना आंसर मार्क कर लो, मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। नंबर वन में एरर है, सॉरी नंबर बी में एरर है। आपको पता होगा कोई भी क्वेश्चन अगर नेगेटिव से शुरू होता है, कोई भी सेंटेंस आपका नेगेटिव से शुरू होता है नो नन नेवर से, तो उसके बाद पहले वर्ब आती है, उसके बाद सब्जेक्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले सब्जेक्ट है फिर वर्ब है, जबकि इसका राइट आंसर रहेगा हैड आई बीन। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बी में एरर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, a part of the mango are rotten. इसमें आपको एरर फाइंड आउट करनी है। सो इसका राइट आंसर है a part of the mango is rotten. यहाँ पे ए पार्ट, एक पार्ट की बात हो रही है तो यहाँ पे आर नहीं आएगा, आर की जगह इज आएगा। So option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन है many accidents can be avoided if we careful. तो इसमें आपको एरर फाइंड आउट करनी है। उसका जो राइट आंसर है वो है many accidents can be avoided if we are careful आएगा, वी बी केयरफुल नहीं आएगा। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन आपका हमारा है रीजनिंग से रिलेटेड, तो आपको बताना है which of the following words can be formed using the letter of the given word only once. मतलब इन ऑप्शंस को देख के बताना है, ये जो वर्ड है ट्रबलसम, इनमें से कौन सा ऑप्शन हम बना सकते हैं इस वर्ड से ट्रबलसम से रिलेटेड। सो इसका राइट आंसर है रूल, रूबल, ये बना सकते हैं, बाकी ये नहीं बना सकते, ये नहीं बना सकते, ये नहीं बना सकते। ये आप लोग ट्राई कर लेना। जैसे ऑप्शन ए में दो टी है बट इसमें एक टी है तो ऑप्शन ए नहीं बना सकते। इसी प्रकार से ब्लेक्स भी नहीं बना सकते क्योंकि के नहीं है इसमें। इसी प्रकार से ब्लोसम नहीं बना सकते, ठीक है, क्योंकि डबल एस नहीं है इसमें, बट रूबल बना सकते हैं। So option number C is right answer. अगला क्वेश्चन है, ये मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, सिंपल सा क्वेश्चन है। टी का मतलब एट द रेट, आर का मतलब फाइव, ई का मतलब हैश, एम का मतलब सेवन, इस टाइप से आपको बताना है। इसका मतलब क्या होएगा, F E M U R S, femurs का। सिंपल सा क्वेश्चन है, होमवर्क दे रहा हूँ, आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बता देना। अगला क्वेश्चन स्टेटमेंट से रिलेटेड है। स्टेटमेंट दिया हुआ ऑल फन आर मस्ती, ऑल फन आर मस्ती, नो मस्ती is enjoy, no मस्ती is enjoy and some enjoy are party, some enjoy is party. तो कंक्लूजन दिया हुआ है some fun can never be enjoy, some fun can never be enjoy, तो बिल्कुल सही है। तो कंक्लूजन वन आपका बिल्कुल ट्रू है। अगला है सम पार्टी बीइंग मस्ती is possibility, some party being मस्ती is possibility, second conclusion भी सही है। सो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, हाँ तो इसका दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मतलब दोनों कंक्लूजन आपके सही है, वन भी सही था टू भी सही था, तो दोनों कंक्लूजन आपके सही है। So option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, जिस प्रकार से ये यहाँ पे क्वेश्चन देखो, जिस प्रकार से ये चीज़ इससे बन रही है तो इससे क्या बनेगा ये आप लोग को बताना है, ठीक है। आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में, चलो मैं बता ही देता हूँ, इसको ऐड करो, three plus seven plus zero plus four को आप लोग ऐड करोगे तो चौदह आएगा और चौदह का क्यूब करोगे तो टू सेवन फोर फोर आ जाएगा। सेम पैटर्न में अगर हम लोग ऐड करें थ्री फाइव वन और जीरो, पाँच तीन आठ और एक नौ, नौ का क्यूब करेंगे तो सेवन टू नाइन आता है, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर सी में है। So option number C is the right answer. मैं आई थोड़ा सा फास्ट पढ़ा रहा हूँ, आपको समझा कम रहा हूँ, क्योंकि आई थिंक ये चीज़ आप लोग पढ़ चुके होगे ऑलरेडी बुक से, तो नहीं पढ़े तो आप लोग जाके पढ़ सकते हो। ये सिर्फ आपकी एक प्रैक्टिस है, मॉक टेस्ट है आप लोग के लिए, और आपका कितना स्कोर बनता है वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू के बाद वाई आएगा, वाई मतलब सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए क्वेश्चन मार्क का बताना है, तो मैं फटाफट बता देता हूँ। डब्ल्यू के बाद एक्स छोड़ोगे तो वाई आ जाएगा, वाई के बाद जेड छोड़ोगे तो ए आ जाएगा, ए के बाद बी छोड़ोगे तो सी आएगा। सी कौन कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर वन में है, तो सारे वैसे ही काट दो, सीधा ऑप्शन नंबर वन आप इसका राइट आंसर कर दो। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what is the full form of C P U. C P U की फुल फॉर्म बतानी है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आपकी सी पी यू की फुल फॉर्म होती है। सो इसका राइट आंसर है option number A is the right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following is the search engine. इनमें से कौन सा एक सर्च इंजन है? तो बिंग आपका सर्च इंजन है, याहू आपका सर्च इंजन नहीं है, व्हाट्सएप सर्च इंजन नहीं है, इंस्टाग्राम सर्च इंजन नहीं है। सो इसका राइट आंसर है option number B. What was the first computer call? पहला जो कंप्यूटर बनाया गया था उसको क्या कहते हैं? उसको एनिएक कहते हैं। फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर को भी एनिएक कहते हैं। Option number B is the right answer. अगर आपसे पूछा जाए फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर तो आपका A B C right answer होएगा, बट इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, who invented the first computer mouse. तो माउस का इन्वेंशन किसने किया था? सबको पता है, डगलस ने किया था। So option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, who is considered the father of modern computing. तो मॉडर्न कंप्यूटर के फादर किसको माना जाता है? चार्ल्स बेबेज को माना जाता है। सो ये थे आपके आज के क्वेश्चन। कितना आपका स्कोर रहा जरूर बताना, और बुक अभी तक डाउनलोड नहीं की तो बुक डाउनलोड कर सकते हो। आ, ये वाले मॉक टेस्ट की सीरीज़ नहीं देखी तो ये वाली सीरीज़ देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे लिंक मिल जाएंगे। और कोई प्रॉब्लम्स वगैरह हो तो मैंने आप अपनी ईमेल आईडी मेंशन की हुई है, आप लोग मुझे मेल कर सकते हो। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतने। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना।